Prakash Javadekar जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय निकाला News18 से बातचीत के लिए। और साथ ही हमने प्रधानमंत्री कार्यालय में रा-, राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उनसे भी बात की, वो भी सवाल जवाब आपको दिखाएं।
नमस्ते।
लेकिन, लेकिन पहले Prakash Javadekar जी, मैं आपसे शुरू कर रहा हूं। दूरदर्शी बजट, नए भारत का बजट, कैसे सर?
ये बहुत सही है कि ये 25 साल का रोड मैप देने वाला बजट है, लेकिन जो विपक्षी दल कह रहे हैं कि कुछ नहीं बजट, मेरा इतना ही कमेंट है कि कुछ देखने को तैयार नहीं है ऑपोजिशन, उनको हर चीज निगेटिव लगती है। ये दिवालियापन है उनका। और इसलिए वास्तविकता अगर देखेंगे तो रोजगार तैयार करने वाला, डिजिटल पुश देने वाला, एक ग्रीन एक्शन तैयार करने वाला और खेती से लेकर हर क्षेत्र को नए सुधार के रास्ते पर लेकर एक मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने वाला ये बजट है। ये बहुत ही सारगर्भित है। शायद 5, 6, 10 दिन के बाद अपोजिशन समझ पाई तो ठीक है, नहीं तो केवल राजनीतिक रोटियाँ सेक रही है, इतना ही होगा। लेकिन जनता को ये बजट पसंद है।
प्रकाश जी, कुछ नहीं बजट में, ये बात तो सही है, कुछ नहीं बजट तो है, चुनाव से जुड़ा कुछ नहीं है इसके अंदर। मतलब आमतौर पर होता है ना, सर पर 5 राज्यों के चुनाव होते हैं तो अच्छा, अच्छा।
एक है चुनाव, चुनाव के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि चुनाव के लिए बजट का आधार लेने की जरूरत नहीं है, वो तो हमारा जनता का, जनता में आधार है। लेकिन अपोजिशन के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि उनको अब तरस रहे हैं, 10 साल हो रहे हैं और आगे भी 5-7 साल 10 साल उनको नजर नहीं आ रहा है कि हम कभी जाएँगे सत्ता में, और इसलिए एक निराशा उनकी रिएक्शन में आती है। हम देखेंगे क्या कर रहे हैं। ये बजट क्या है पहले समझना चाहिए।
जी।
दुनिया भर में कोविड के संकट से एक मंदी का दौर आया और एक अर्थव्यवस्था हर जगह नीचे स्तर पे गई थी, लेकिन भारत में रिकवरी होने लगी और लोग कहने लगे, हम तो कह रहे थे कि ये वी शेप रिकवरी है, लेकिन कुछ लोग जो अपोजिशन में है वो कह रहे थे ये के शेप रिकवरी है। आज जिस तरह से टैक्स की बॉयंसी है, जिस तरह से एक्सपोर्ट बढ़ रहा है, जिस तरह से विकास को गति मिली है, और उस कारण ये साफ हो गया कि ये रिकवरी वी शेप रिकवरी है, के शेप रिकवरी नहीं है। और इसमें फ्यूचरिस्टिक कैसा है तो भारत को अगर आगे बढ़ना है तो road, highways, railways, port, airport, waterways, logistics, सभी मूवमेंट बहुत फास्ट करनी चाहिए फ्रेट कॉरिडोर से लेकर। तो ये इसमें पूरा नक्शा है। और उसके लिए कितना है कैपेक्स? पिछले साल साढ़े पांच लाख करोड़ का प्रोविजन था, अब सात साढ़े सात लाख करोड़ किया है।
साढ़े सात लाख करोड़।
एक साल में दो लाख करोड़ का बढ़ोतरी किया है। तो ये इतना आसान नहीं है, ये जबरदस्त प्रोविजन है। और इसमें कितनी एम्प्लॉयमेंट तैयार होती है, लेकिन जिनको देखना नहीं है उनको कुछ नहीं दिखेगा। दूसरी चीज, अब ग्रीन, भारत ने क्लाइमेट एक्शन में हमेशा लीडरशिप ली है और प्रधानमंत्री का आज एक विशेष वजन तैयार हुआ है दुनिया में कि जो बोलते हैं वैसा करते हैं, ऐसा करने वाला भारत एकमात्र देश बन गया है।
हम्म हम्म
और उसमें ग्रीन बॉन्ड भी निकालेंगे, सोलर एनर्जी भी बहुत बढ़ाएंगे, ईवी का स्वैपिंग पॉलिसी भी साथ में लाया है और ट्रांजिशन ऑफ एनर्जी इस पर जोर है और एग्रो फॉरेस्ट्री और प्राइवेट फॉरेस्ट बढ़े इसके लिए भी ये है। तो ये ग्रीन भी है। डिजिटल पुश, एक डिजिटल यूनिवर्सिटी भी निकालेंगे। क्रिप्टो के बारे में एक नया डिजिटल एक तरह से करेंसी है नई, वो भी आने के रूल्स तय हो गए, उसमें तीस परसेंट टैक्स भी लगेगा जो इनकम जिनको मिलेगा। फाइव जी को लॉन्च करेंगे और बैंकिंग में भी पोस्टल सारी सेवा ये कोर बैंकिंग में आएगी। तो ये जो डिजिटल विकास है ये इंक्लूसिव ग्रोथ का एक नमूना है। और भी एक बात मैं जरूर कहना चाहता हूं कि इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट जो है वो जो सरकार कर रही है तो इन्वेस्टमेंट के बिना तरक्की नहीं होती, लेकिन इन्वेस्टमेंट के लिए आज आईबीसी कोड आ गया, एनसीएलटी आ गया, अब आर्बिट्रेशन का सेंटर गिफ्ट सिटी में होगा और बाकी भी बहुत सारे कारोबार किया है कि जिससे ये इन्वेस्टमेंट को सही तरह से काम में लाया जा सकेगा।
जी बिल्कुल। लेकिन प्रकाश जी, बार बार
डिफे एक्सपोर्ट भी बढ़ाने की योजना है, उसके लिए कानून भी है, कर रहे।
एक सर बार बार सर बार बार ये कहा जा रहा है ये दूरदर्शी बजट तो है, ये 25 साल का Blueprint है, ये भविष्य का बजट है।
हम्म,
ऑपोजिशन कह रहा है आज कुछ टेंजिबल नहीं है ना, आज की बात नहीं है, आज को ठोस हाथ में नहीं लगा, भविष्य का बजट है।
बिल्कुल
हर साल बजट आता है तो एनुअल अफेयर है।
आज ठोस हाथ में लगा है।
जी जी
नहीं नहीं, दो लाख करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश बढ़ना, फाइव जी का आना, एक एक्सपोर्ट के लिए नया कानून लाना, पच्चीस हजार कॉम्प्लायंसेस खत्म करना, पंद्रह सौ कानून खत्म करना, मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के बाद पिछले सात साल जिस डिटर्मिनेशन से काम चल रहा है उसी को आगे बढ़ा के, वो आजादी के अमृत महोत्सव पे रुकते नहीं।
हम्म।
आजादी का जब 100 साल पूरे होंगे दो में, तब भारत कैसे होगा। और ये जो काम कर रहे हैं ये सब आज के बजट में रिफ्लेक्ट होता है इकोनॉमिक फाइनेंशियल प्रोविजन के साथ। फाइनेंशियल फिस्कल डेफिसिट और फिस्कल डिसिप्लिन का भी ख्याल रखा है।
जी।
और जैसे मैंने कहा कि 40 लाख करोड़ का खर्चा अगर सरकार कर रहेगी तो इसका मतलब रोजगार भी बहुत पैदा होंगे, पूरा वेलोसिटी भी बढ़ेगी और ये वी शेप रिकवरी और बड़े मजबूती से होगी। अगले साल हमें 19-20 में क्या हुआ था ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम आग भी आगे कितने बढ़े हैं, 22-23 से भी 23-24 में कितना आगे बढ़ते हैं ये हम देख सकेंगे। तो ये एक बड़ा बदला। अब एमएसएमई है, एमएसएमई में 1.2.3 लाख एमएसएमई को जीवदान मिला है। ये जो नई स्कीम गारंटी दी सरकार ने उनके लोन की, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। डेढ़ करोड़ से ज्यादा रोजगार उसके कारण बच, बच गए। और अब साढ़े तीन करोड़ घरों में नल मिलेगा, नल से जल। अस्सी लाख नए घर बनेंगे। 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में फोकस्ड एफर्ट्स होंगे और जो ब्लॉक पिछड़ रहे हैं उनको भी आगे किया जाएगा।
जी।
और डिजिटल में जैसे मैंने कहा पूरी नई व्यवस्था आई है। भारत ने डिजिटल तकनीक लोगों ने कितना सहज स्वीकार किया है।
ठीक सर।
आज दुनिया में सबसे सस्ता डाटा अगर कहीं है भारत में है। तो ये नया भारत है,
एक एक
ये नई ऊर्जा है।
सर एक आखिरी सवाल आपसे ले रहा हूं प्रकाश जी, अभी क्योंकि पांच राज्यों में चुनाव है, ये कहा जा रहा था कि बजट के बाद सीधा कहा जाएगा चुनावी बजट, चुनावी बजट, चुनावी बजट, कम से कम वो कोई नहीं कह पा रहा।
जी जी, हाँ,
और ये चुनावों में फायदा ना पहुंचाने वाला बजट तो है, ये तो आप भी मानेंगे, क्योंकि मिस्ड अपॉर्चुनिटी है, बहुत कुछ हो सकता था, लोक लुभावन।
नहीं ये देखो, नहीं नहीं, लोक लुभावन नारा ये जो हम लोगों को कम आंकते हैं ना कि लोग है तो इनको कोई ऐसा टेम्पररी एक स्लोगन दिया तो उससे काम होगा, नहीं होता। लोग अब समझ रहे हैं कि किसका क्रेडिबिलिटी है, लोग समझ रहे हैं किसका दिवालियापन है, और लोग समझ रहे हैं कि गुंडा राज क्या था और अब क्या राज आया है, भ्रष्टाचार क्या था, आज क्या राज आया है।
हम्म।
और इसलिए एक नए सिरे से लोगों ने विश्वास किया है। इसलिए हमें केवल चुनाव को देख के कोई लोक लुभावनी घोषणा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये जो सारी घोषणाएं हैं, अब एजुकेशन में 200 टीवी चैनल्स होंगे, हर राज्य हर स्टैंडर्ड का, यानी standard one channel, standard two channel, ऐसे 12 चैनल्स तो 12 और सभी भाषाओं में, तो हर एक अपने अपने राज्य कंटेंट तैयार करके पाँच पाँच छः छः घंटे रोज चलाएगा, दो तीन बार चलाएगा।
ठीक सर।
ये डिजिटल डिवाइड खत्म करने वाली बात है। ये सबको शिक्षा, अच्छी शिक्षा का उदाहरण है। और ये सब जो हो रहा है, जैसे और कुछ नए नए कल्पना मोदी जी हमेशा करते ही है। अब जैसे पर्वतमाला, सागरमाला हो गया, भारतमाला हो गया, अब पर्वतमाला, तो जहां पहाड़ों पर चढ़ना और घाट का निर्माण करना बड़ा कठिन होता है, वहां रोपवे से जाएंगे। और रोपवे कंजस्टेड शहरों के कंजस्टेड इलाकों में भी होगा। तो ये नई सोच है, ई पासपोर्ट है, उससे भी ज्यादा एनिमेशन, गेमिंग और ये जो है ये वीएफएक्स, ये सब टेक्नोलॉजी का नया उदय, विस्तार और शिक्षा, उससे इतने अद्भुत रोजगार पैदा होने वाले हैं।
ठीक सर। ठीक सर। जी।
नए प्रोक्योरमेंट के रूल्स बनाए हैं। तो ये सब देखेंगे तो ये बजट,
जी प्रकाश जी, मेरे ख्याल से सबसे बड़ी शिकायत रोजगार को लेकर ही रहती है ऑपोजिशन की, रोजगार को लेकर है। अब 60 लाख रोजगार, नई नौकरियां पैदा होंगी।
तो इसमें सारा रोजगार ही देने वाला, ये रोजगार देने वाला बजट है।
जी, रोजगार देने वाला बजट है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका Prakash Javadekar, पूर्व केंद्रीय मंत्री, आपने समय निकाला।